वाहिग्रु जी का खाल साथ वाहिग्रु जी की फते दास परमजीत सिंग पटी पिंड डस का जिलास संगरूर तैसील लेरागागा हर एंतवार पिंड़ डसके देवेचा पमरीजानू मिल देयां जिड़ शोटियां तो लेके वडियां बमारियां दे नाल कई-कई सालना तो जूज रहे है दवाईयां खाके आक ठक चुके है ठीक ही नी हो रहे श्रीर होर खराब हो रहे है वो हर एंतवार नो पिंड डसके दे वेच मिननों मिलके अपनी नवज दखाके देसी जड़ी भूटिया नड़ बनिया हुईया दवाईया दे नाल अपने रोगांदा गरंटी दे नाल इलाज करवा सकदे हूँ हर एंतवार नो स्वेरे सत बजेतों लेके शामदे सत बजे तक कापा मरीज जानों मिल दे हैं हर एंतवार नू सवेरे साततों लेके शाम दे सात वजे तक अपां मिल दे हैं। आज जिस विशेच मैं तवाटे समने आयां ओ ए चमडी नाल समंदत रोग। एदे विच सड़े कई तरह दे रोग ने चमडी दे। ते हर एक चमडी दे रोग ते ए नुकता सो परसेंट कम करेगा ओदा दावा गरंटी मैं लेके स्टांपे परते देननों त्यार हैं। तो हर एंतवार नू तुसी मिननों मिल के ए दवाई बनी हुई भी ले सकते हैं। ते करे भी बना सकते हैं। तो एदे विच दो चीजां हुँदी हैं। एक खान आली ते एक लाउन आली। ए जड़ियां बमारियां ने कुश्क मैं दास देना बाकी कोई भी चमडी दार होग है। जिदा किसे दे मूँ दे उत्ते फिंसियां ने बच्चेयां दे नौजवान दे मूँ ते पिंपल निकलाओं दे फिंसियां ने जिमें किसे दे शाईयां पैजां दियां ने चूरडियां पैजां दियां ने ए चेरे दे रोगने रंग जादे निकरदानी काला रंग है जा जख माली है, सुराइसस जड़ा मरजी प्राणा रोग है, किसे दे कोड तक पैगा चाहे, जिस किसे दे मरजी फुलहेरी है, चमडी दा कोई भी रोग है चाहे, किसे भी तरह दी चमडी दी ऐलर्जी है, मैं शटाम पेपर दे गरंटी लेके देनू त्यारा, तुसी इस नुक बना के वर्त लो, जा सड़े तो लजा के वर्त लो, जिड़ा मरजी कोई चमडी दा रोग है, डॉक्टर केंदे यह ठीक नहीं हुंदा, एक मी ने दे वेच साफ कर देगा ए नुकता जिड़ा मरजी चमडी दा रोग है, नोट कर लो बनावना के में है, सो सारे नालो पहला लौनाली दवाई जड़ी ओ बनोनी है ओ नोट करलो इदे विच दादास गराम चीज़ां लेलो पंसारियां तो बावची पनवाड दारू हल्दी हल्दी कल्ली करांजबीज निबू दी जड़ी शिल्लड है ओ हरड बहेडा आमला मजीठ गलो चे रहता कुटकी चंदन लाल ते लाल ते चिठा दे दारू हल्दी देवदारू ते काली जीरी द्राण पुष्पी ते रीठा उस्व कटकारी कपूर ते गंदक ये सारियां चीज़ां दादास गराम लेके इनानों पीस देने है दफाड कर देने है ओ दुबाद ये तेल ले लेने है नारियल दा तेल निमदा देल और इंड़ दा तेल ए सा साओ ग्राम लेके जे जादे प्राओलम है ता एक एकड लीटर भी लै सागदे фरेयल वह साँ देनानों सवेरे शाम दो टें मुस्यकि अपनी प्राओलम दे उपर लोने है Tips घा झान गाण दानी दवा необходимо नोट कर लो, बावची 100 ग्राम, पनवाड 100 ग्राम, त्रिफला 100 ग्राम, खदर्प 100 ग्राम, ते मजीट 100 ग्राम, कुटकी 100 ग्राम, गलोई 100 ग्राम, चरहता 100 ग्राम, चंदन 100 ग्राम, लाल, ते देवदारू 100 ग्राम, हल्दी 100 ग्राम, द्राण पुस्पी 100 ग्राम, लगू सोग्राम काली जीरी सोग्राम करांज व्रीज सोग्राम इन सारीआंद चीज जन घंड़ लहके ब्रीक पीस लहना एक चमचेंदवाई सवेरे एक चमचेंदवाई शामनु खाली पेट रोटी तुपहला इक पानीunting न लहन मैं गरंटी स्टाम पेपर ते लेखके देना तवानू जिटा मरजी सुराइससदार हो गए एक मी नेदे वेच खतम कर देगा साफ कर देगा ये नुकसा ते न मी ने वरतना पएगा जिड़ी मरजी प्राणी खाज खुजली है चाए गिली है चाए सुकी है गरंटी देनाल पेले मी नेचे ठीक हो जेगी जादा वरतन दी लोड़नी पेंदी जिड़ी मरजी तद्राने गोल गोल रिंकल बन गए ठीक नहीं हो रे एक मी नेदे वेच खतम हो जानगे दवारे जिंदगी चुदे नहीं कर दे जिड़ी मरजी चेरे ते फिंसिया ने पिंपल ने बचेया दे एक मी नवरतलो दवारे कदे पिंपल नी हो दे फिंसिया नी हो दिया चेरे ते जड़िया मर्जी शाहियाँ पैगिया ने जा इत्थे अपने जड़े गेने चूरडियाँ जड़ियाई गरन्टी लेखके देना एक मीनब वर्तलो शाहियाँ चूरडियाँ ख़त्म कर देगा यह नुकता जिड़ा मर्जी कोई चमडीदा रोग है फुलहेरी है कोई भी रोग है चमडीदा एक मिना ए नुकता वर्तन नाल तवाड़ा जिड़े वड़े रोगने प्या परसेंट ख़तम हो जानगे तैन मिने वर्तलों गे दोवारे जिंदगी जिका दे होनगे नी गरंटी दे नाल च जिड़ा मर्जी कोई चमडीदा रोग है तो अटा गरंटी ना ठीक हो जेगा हर एंतवार नूपेंड़े ड़े चापा मरीजा नू मिल देया तुसी एहर एंतवार सवेरे सात वजे तो लेके शाम दे सात वजे तक मिननू मिलके अपने रोगां दा गरंटी दे नाल इलाज करवा सकते हो तो अटा सवदाता नवाग चैनल नो सब्सक्राइब कर लेओ वीडियो नों के शेर कर दे करो कि सेधा पढ़ा हो सके तो अटा सवदाता नवाग जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की खति